Welcome guys, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं वो है Ahuja का L अठारह एस डब्ल्यू हज़ार, जो हज़ार वाट का आर एम एस पावर वाला bass Speaker है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इसका रिव्यू करने वाले, इसके फुल स्पेसिफिकेशन भी करेंगे और इसका हम प्राइस डिटेल भी जानेंगे और इसके लिए बेस्ट सजेस्टिंग एम्पलीफायर है वो कौन सी रहने वाली हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। और फ्रेंड्स, ये Speaker Ahuja का बहुत ज़्यादा सेलिंग होने वाला सा एक Speaker है। इस Speaker का यूज ज़्यादातर पिकअप डीजे यानी पैकिंग डीजे वाले भी ज़्यादातर यूज करते हैं और उसको इतना खतरनाक साउंड ये हमको देता है, इसलिए ये ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा सेलिंग यानी हॉट सेलिंग वाला Speaker है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको Speaker कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप इसका Speaker का डिज़ाइन यहाँ पर देख ही सकते हो। इसका आर एम एस पावर है वो यहाँ पर हज़ार वाट का है, पीक पावर दो हज़ार वाट का इसका रहने वाला है। साइज इसकी है वो अट्ठारह इंच की रहने वाली है। तो यहाँ पर आप इस Speaker आपको देख सकते हो। अब बात करते हैं सबसे पहले इसकी स्पेसिफिकेशन की कि यहाँ पर इसको ज़्यादातर लोग परचेज क्यों कर रहे हैं। तो चलिए इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो इसका पावर रेटिंग के वो यहाँ पर हज़ार वाट आर एम एस पावर का मिल जाता है और इसका साइज़ है वो, वो यहाँ पर चार सौ सत्तावन एम एम यानी अठारह इंच के अंदर मिल जाता है। इसका इम्पिडेंस है वो यहाँ पर एट ओम्स का मिल जाता है। सेंसिटिविटी की बात करें तो यहाँ पर इसके निन्यानवे डी बी का है और इसके मैग्नेट के वेट की बात करें तो यहाँ पर साढ़े पाँच के जी का इसका मैग्नेट का वेट मिल जाता है। फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो यहाँ पर इसका एफ एस यानी छत्तीस हर्ट्ज का मिल जाता है और इसका डीसी रेजिस्टेंस है वो यहाँ पर पाँच पॉइंट छः ओम्स का हमको मिल जाता है। और यहाँ पर इसका क्यू एम एस है वो यहाँ पर हमको यहाँ पर चौदह पॉइंट सत्तर क्यू एम एस मिल जाता है। और इसका फ्रेंड्स यहाँ पर बाकी की स्पेसिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हो। और इसके मेन वॉइस कॉइल की बात करें तो यहाँ पर पाँच इंच की इनसाइड आउटसाइड वॉइस कॉइल इसके अंदर मिल जाती है। और इसका एक्स मैक्स है वो यहाँ पर आठ एम एम का मिल जाता है। मूविंग मास यानी एम एम एस है वो यहाँ पर एक सौ उनसत्तर ग्राम का मिल जाता है। यानी Speaker को जंप की काफ़ी तगड़ा दे रहा है, इसके कारण इसकी क्वालिटी भी हमको अच्छी मिलेगी। और फ्रेंड्स, इसके वेट की बात करें तो यहाँ पर उन्नीस पॉइंट बीस के जी का इसका वेट मिल जाता है पूरा फुल Speaker का। तो फ्रेंड्स, ये इस Speaker की स्पेसिफिकेशन है। यहाँ पर इसके वॉइस कॉइल की बात करें तो पाँच इंच की है और इसकी वॉइस कॉइल है वो यहाँ पर कॉपर की ना देकर सी सी ए डब्ल्यू की है। तो सी सी ए डब्ल्यू की वॉइस कॉइल भी काफ़ी अच्छी होती है, ऐसा नहीं कि उसके अंदर में साउंड ख़राब मिलता है, नहीं, साउंड उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है। और यहाँ पर हाई टेम्परेचर वाली वॉइस कॉइल है तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिंदास आप इसको चला सकते हैं।
और यहाँ पर इसका फॉर्मर है वो यहाँ पर ग्लास फाइबर का लिया गया है जो वॉइस कॉइल का है। तो फ्रेंड्स ये इसकी स्पेसिफिकेशन यहाँ पर आप देख ही सकते हो। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इस स्पीकर के लिए सबसे बेस्ट मैचिंग एम्पलीफायर कौन सी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पिकअप डीजे की बात करें तो सभी यहाँ पर इस स्पीकर के लिए हज़ार हज़ार वाट के बूस्टर यूज़ कर रहे हैं और उसको वा साउंड की क्वालिटी है वो वाकई में बहुत ही तगड़ी मिलती है। ऐसा लगता है कि कोई ओरिजिनल किट इसके अंदर लगा हुआ है, ऐसी साउंड की क्वालिटी इसकी लगी रहती है। इसके अंदर भी फ्रेंड्स पिकअप डीजे के अंदर 16 बेस या 20 बेस तक भी यूज करते हैं, वो भी हज़ार हज़ार वाट के, और साउंड की क्वालिटी भी ज़बरदस्त रहती है। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप एम्पलीफायर की बात करें, अगर आप सिंगल बेस डुअल बेस बना रहे हो उसके लिए फ्रेंड्स एम्पलीफायर आप इसकी 5000 वाट से शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर आप डायनाटेक की ले सकते हैं, एन एक्स ऑडियो की ले सकते हैं यहाँ पर। लेकिन फ्रेंड्स आपको इस बेस के लिए Ahuja की एम्पलीफायर आपको कोई भी नहीं लेनी है, यानी डुअल चैनल की एम्पलीफायर नहीं लेनी है। इसके लिए आप डायनाटेक की ले सकते हैं, सबसे बेस्ट 5000 वाट 6000 वाट तक की एम्पलीफायर ले सकते हैं, जो अच्छा डैम्पिंग फैक्टर वाला अच्छा पावर हो, और क्लास डी की या क्लास एच की इसके लिए एम्पलीफायर ले सकते हैं। प्राइस इसकी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।